जय हिंद दोस्तों। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक ट्यूब एम्पलीफायर की। एक्चुअली में ये जो ट्यूब एम्प है ये मेरे पास सेल के लिए आया है, यूज्ड प्रोडक्ट है। तो इसे सेल के लिए तो वीडियो मैंने बनाना ही था, बट मैंने सोचा कि चलो एक ट्यूब एम्प आया तो एक वीडियो जो है वो ट्यूब एम्प के ऊपर भी बना दी जाए, क्योंकि अभी तक मैंने कोई भी वीडियो ट्यूब एम्पलीफायर्स पे नहीं बनाई है। सो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में तो बताऊंगा ही, और जो ट्यूब एम्प्स होते हैं उनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी दूंगा कि ये जो ट्यूब एम्प्स हैं ये आपके लिए सही है या नहीं है, या फिर किन लोगों के लिए ट्यूब एम्पलीफायर्स लेना सही रहता है या फिर किन लोगों के लिए सही नहीं रहता है। सो, आज की वीडियो में हम टोटली इसी बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं audio Guruji and audio Guruji channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहे और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे माफी भी चाहूंगा कि काफी टाइम तक वीडियो नहीं डाल सका। एक्चुअली इंडिया से बाहर काफी ज्यादा चक्कर लग रहे हैं मेरे, तो इस वजह से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुआ हुआ है काम भी अभी। सो बाकी धीरे धीरे करके फिर से हम पटरी पर आ जाएंगे, तो आपको जो वीडियोस हैं वो मिलनी शुरू हो जाएंगी कॉन्टिन्यूसली। सो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो ये जो एम्प है एक ट्यूब एम्पलीफायर है, जैसा कि मैं आपको बता ही चुका हूं। ये नोब साउंड कंपनी है एक, जिनका ये एम्पलीफायर है। जो ट्यूब एम्पलीफायर है वो काफी ज्यादा कॉस्टली होते हैं, बट ये जो है ये एक एंट्री लेवल है, तो एक बजट फ्रेंडली इसको आप कह सकते हैं। कुछ लोगों के लिए शायद ये महंगा भी होगा, बट अगर हम ट्यूब एम्प्स की बात करते हैं तो this is a budget friendly amplifier जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, जिसका कि मॉडल नंबर है M S ten D M K two, यानी कि मार्क टू। तो फ्रेंड्स, आपको मैं इसके बारे में बताऊं इससे पहले थोड़ी सी जानकारी जो है वो मैं आपको ट्यूब एम्पलीफायर्स के बारे में देना चाहूंगा। तो ये जो है ये टू चैनल का एम्पलीफायर है, stereo इंटीग्रेटेड एम्पलीफायर है। आप देख सकते हो कि इसमें चार ट्यूब्स लगी हुई हैं। तो अलग अलग वैरायटी में एम्पलीफायर्स आते हैं, उनकी पावर पे डिपेंड करता है। तो पावर जितनी ज़्यादा होती है ट्यूब्स जो है उतनी ज़्यादा देते हैं। ये जो दो ट्यूब्स होती हैं ये हमारे प्री सेक्शन के लिए होती हैं, और जो दो ट्यूब आप और देख रहे हैं बड़ी वाली, ये हमारे पावर सेक्शन के लिए होती हैं। तो इस तरह से इन्हें बनाया जाता है। जो एम्पलीफायर्स होते हैं वो पावर को बनाने के लिए ट्रांजिस्टर का यूज करते हैं। आउटपुट जो निकलती है उसे बनाने के लिए ट्रांजिस्टर यूज किए जाते हैं। जैसा कि क्लास डी एम्पलीफायर है अगर, तो उसमें आईसीज का यूज हो रहा है। अगर आपके पास में क्लास ए बी एम्पलीफायर है या क्लास ए एम्पलीफायर है तो उनमें ट्रांजिस्टर का यूज किया जाता है एक पावर को जनरेट करने के लिए। बट यहाँ पर ट्रांजिस्टर का यूज नहीं होता है। ट्रांजिस्टर की जगह यहाँ पर वैक्यूम ट्यूब्स लगाई जाती हैं जो कि आउटपुट को जनरेट करती हैं, आउटपुट को बनाती हैं यानी कि। और अगर आप एम्पलीफायर क्लासेस के बारे में जानते हैं, अगर नहीं जानते तो ऊपर आई बटन पे मैं एक वीडियो का लिंक दे दूंगा, वो देख लीजिएगा आप, जिससे थोड़ा सा आइडिया आपको क्लासेस का लग जाएगा कि class A B and class A and H जो भी है उसकी जानकारी थोड़ी अगर आपको ना हो तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। अगर क्वालिटी की बात करते हैं ना तो क्लास ए एम्पलीफायर जो है वो सबसे ऊपर आता है। बट यहाँ पर अगर हम बात करते हैं ट्यूब एम्पलीफायर्स की, तो ट्यूब एम्पलीफायर्स की जो आउटपुट होती है वो क्लास ए एम्पलीफायर से भी ज़्यादा अच्छी होती है और मानी भी गई है। बात वहीं आ जाती है कि क्लास ए काफ़ी कॉस्टली होता है तो ये उनसे भी ज़्यादा कॉस्टली पड़ते हैं। बट इन्हें रिपेयर करना, इनकेस आपका कभी भी ट्यूब एम्पलीफायर ख़राब हो जाता है तो इन्हें रिपेयर करना बहुत ही आसान होता है। बट यहाँ पर एक बात ये आती है कि ये किन के लिए सही है या किन के लिए सही नहीं रहेंगे। तो मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहूँगा, अगर आप एक सीरियस लिसनर हैं, अगर एक आपको प्योर ऑडियो का मज़ा लेना है, वो धूम धड़ाका नहीं मचाना, मतलब कि जैसे आजकल के जवान लोग जो हैं वो चाहते हैं कि पड़ोसियों के बर्तन हिले ये वो, तो ऐसे व्यक्ति अगर आप नहीं हैं, आपको एक डिसेंट साउंड क्वालिटी चाहिए है तो ट्यूब एम्पलीफायर आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे रहेंगे। सेकंड, किन्हें नहीं चाहिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जिसे धूम धड़ाका चाहिए है उनके लिए ट्यूब एम्पलीफायर्स बिल्कुल भी मैं प्रेफर नहीं करूंगा, क्योंकि ये चीज़ उनके लिए बनी ही नहीं है। एंड यहाँ पर ट्यूब एम्पलीफायर्स में जो वाटेज होती है वो हमें कम मिलती है according to class A B amplifier या क्लास डी एम्पलीफायर्स। सो आपके जो स्पीकर हैं उनकी जो सेंसिटिविटी है वो बहुत ज़्यादा कम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये अच्छे से परफॉर्मेंस नहीं करेंगे। अगर आपका ट्यूब एम्पलीफायर 10 से 15 वाट का है तो आपके जो स्पीकर्स हैं वो अगर 80 अबव की सेंसिटिविटी के भी हैं तो भी आप उन्हें इजीली ट्यूब एम्पलीफायर्स पे चला सकते हो, जो कि 10 या 15 वाट का भी अगर मिलता है आपको। बाकी आप जितना वाटेज ज़्यादा लेते हैं उतना ज़्यादा बेटर है, बट ये है कि उसकी कॉस्ट जो है वो और ज़्यादा बढ़ती जाती है। तो अगर आपके स्पीकर्स लो सेंसिटिविटी के हैं, जिनकी सेंसिटिविटी काफ़ी ज़्यादा कम है, तो मैं आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप ट्यूब एम्पलीफायर की तरफ मूव करें। एंड अगर हम यहाँ पर बात करते हैं इनके साउंड सिग्नेचर की, तो इनका जो साउंड सिग्नेचर है वो बहुत ज़्यादा वार्म होता है, एक नेचुरल साउंड प्रोड्यूस होता है इसमें। अगर आपको एक बैलेंस साउंड चाहिए है, वोकल्स अच्छे चाहिए हैं, क्लियर आवाज़ चाहिए है, वार्म साउंड चाहिए है, तो ऐसी कंडीशन में आप ट्यूब एम्पलीफायर ले सकते हैं। बट यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो ट्यूब्स होती हैं ये काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाती हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रिल दिए गए हैं इसलिए कि कोई हाथ लगे या ऐसा कुछ हो तो किसी को नुकसान ना हो। बट फिर भी अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो या तो आप इसे ना लें, या फिर आप इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर कि आपके छोटे बच्चों का हाथ ना लग पाए, क्योंकि एक्सीडेंटली कुछ भी हो सकता है, ये काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाते हैं। सेकंड चीज़ ट्यूब एम्पलीफायर्स के मैं बताना चाहूँगा आपको कि जो हमारे बाकी के क्लासेस होती हैं, ए है या ए बी है, कोई भी क्लास का आप एम्पलीफायर ले रहे हो तो जब हम उसे ऑन करते हैं तो वो अपनी परफॉर्मेंस देनी शुरू कर देता है। बट ट्यूब एम्पलीफायर्स के अंदर फ्रेंड्स ये ऐसा नहीं होता है, इसे थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है। जैसे जैसे इसके जो ट्यूब्स है वार्म होते हैं, गर्म होते हैं, ये अपनी आवाज़ को और ज़्यादा इंप्रूव करता रहता है। अगर मैं इसी एम्पलीफायर की बात करता हूँ तो इस एम्पलीफायर को अपने परफॉर्मेंस लेवल तक आने में तकरीबन 20 से 25 सेकंड लगते हैं, यानी कि 20-25 सेकंड तक इसकी जो ट्यूब्स हैं वो गर्म होती हैं। उसके बाद में ये अपनी असली जो इसकी औकात है उस पर आना शुरू होता है और फिर एक अच्छी आवाज़ हमें मिलनी शुरू हो जाती है। तो ये जो है ये मैंने आपको बताया कि एंट्री लेवल का सेट है। अगर आप एक अच्छे ब्रांड का, जैसे कि मैकिंटॉश का बहुत अच्छा नाम है ट्यूब एम्पलीफायर्स को बनाने में, अगर आप उन्हें लेते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। उसमें अगर आप इंटीग्रेटेड एम्पलीफायर ले रहे हैं कि जो कि ट्यूब में डिज़ाइन किया गया है, तो उसकी कॉस्ट जो है वो तकरीबन तकरीबन 15 या 16 लाख से स्टार्ट होती है। सो भाई इतनी हाई रेंज तक तो शायद हर बंदा नहीं जा सकता है। बट ये जो यूनिट है इसे अगर आप नया लेते हैं तो आपको 65,000 इसकी कॉस्ट पड़ती है। अगर आप इसी पर्टिकुलर यूनिट को लेते हैं जो कि मेरे पास में सेल के लिए आया है तो ये आपको 30,000 रुपीज़ में मिल जाता है। तो फ्रेंड्स अभी इसके बारे में भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं, बाद में इसका डेमो भी मैं आपको दूंगा जिससे कि आपको थोड़ा सा पता लग जाए कि कैसी क्वालिटी हमें इसमें मिलती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि देखने में तो ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सेट है। तो फ्रंट में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें एक वॉल्यूम नॉब मिल जाता है, तो यहाँ से आप वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप देखेंगे तो हमें एक इनपुट का स्विच दिया गया है।
इसे आप सीडी पर रख सकते हैं या फिर ब्लूटूथ या यूएसबी पर रख सकते हैं एंड इसे डीवीडी पर रख सकते हैं, यानी कि हमें इसमें चार तरीके के इनपुट्स मिल जाते हैं। सो जैसा भी आप यूज करना चाहें ऐसा कर सकते हैं। साथ में हमें यहाँ पर मिल जाता है एक व्यू मीटर, जो कि इसकी खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़ाता है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। इसी के साथ हमें और नोब्स दिए गए हैं, जिसमें से एक हमारा बास को एडजस्ट करने के लिए है, एक ट्रेबल को एडजस्ट करने के लिए है एंड एक हमें नोब मिल जाता है ट्रैक्स को आगे या पीछे करने के लिए एंड प्ले एंड पॉज करने के लिए। एंड साथ में हमें हेडफोन लगाने का भी ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पर हमें एक यूएसबी का भी स्लॉट दिया गया है और एक हमें मिल जाता है पावर ऑन ऑफ का बटन। एंड यहाँ अगर हम बात करते हैं इसकी बैक साइड की, तो यहाँ पर हमें दो इनपुट मिल जाते हैं जो कि डीवीडी और सीडी के नाम से मेंशन किए गए हैं। साथ में हमें बाइंडिंग पोस्ट मिल जाते हैं speaker left and speaker right के लिए, और एक यहाँ पर हमें दो एम्पेयर का फ्यूज दिया गया है और एक हमें पावर कॉर्ड लगी हुई मिलती है। अगर बात करें इसकी आउटपुट की, तो ये 25 प्लस 25 वॉट की आउटपुट देता है 8 ओम्स के स्पीकर लोड पर, जो कि ट्यूब एम्प के हिसाब से बहुत अच्छी है। टोटल हार्मोनिक डिस्टॉर्शन की अगर बात करते हैं तो इसमें हमें 0.1% की डिस्टॉर्शन मिलती है, बट वन पॉइंट भी जो है वो भी मुझे ज़्यादा नहीं लग रही है जब मैंने इसे यूज़ कर कर देखा है। और इसमें हमें 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स मिल जाता है एंड आप इस पर 4 ओम से लेकर 16 ओम्स तक के किसी भी स्पीकर को प्ले कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, स्पेसिफिकेशन एंड बाकी की जो भी जानकारी थी वो मैंने आपको दे दी है। वीडियो आई थिंक ये लंबी बनेगी थोड़ी सी, बट ये थोड़ी सी जानकारी इसमें जो डाल दी मैंने उस वजह से इसकी जो लेंथ है वो आई थिंक बढ़ गई होगी काफ़ी। फिर भी होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अभी यहाँ पर मैं आपको इसका कुछ डेमोज दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाएगा इसकी क्वालिटी कैसी निकलती है।
ਵਾਲਾ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਨੀ ਮੈਂ ਰਾਣੀ ਸੁੰਦਰਾਂ ਰਿਮ ਲਿਸ਼ਕਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੇ ਕੰਨੀ ਮੁੰਦਰਾਂ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ।
ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਸਕੀਮਾਂ ਸਾਲੇ ਲਾ ਲੈਣ ਦੇ ਨੀ ਜੱਟ ਕਰੂ ਬਰਬਾਦੀ ਟਾਈਮ ਆ ਲੈਣ ਦੇ। ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਸਕੀਮਾਂ ਸਾਲੇ ਲਾ ਲੈਣ।
हल्का हल्का सुरूर है ये जो हल्का हल्का।
ਰਿਹਾ ਨੀ ਹੋਣੇ ਐਤਬਾਰ ਸੋਹਣੀਏ, ਰਿਹਾ ਨੀ ਹੋਣੇ ਐਤਬਾਰ। ਚਰਚੇ ਚ ਨਾਮ ਜਿਵੇਂ ਐ ਟ੍ਰੈਂਡ ਨੀ, ਵੈਰੀ ਰੱਖੇ ਕਰਕੇ ਗੋਡੇ ਤੇ ਬੈਂਡ ਨੀ, ਚੱਕਣੇ ਲਗੇ ਨਾ ਪੱਟੂ ਲਾਉਂਦਾ ਬਿੰਦ ਨੀ।
तो अटक गया है ये मन अटक गया है, कुछ चटक गया।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपने इनके डेमोज भी देखे हैं। अभी आपका क्या कहना है इसकी क्वालिटी के बारे में, तो ये कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताइएगा। एंड आपको क्या लगता है कि ट्यूब एम्पलीफायर परचेज करना आपके लिए ठीक है, नहीं है? अगर है तो ऐसा क्यों, अगर नहीं है तो ऐसा क्यों? आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका जो फीडबैक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। एंड जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको अगर एक नेचुरल साउंड चाहिए है तो ट्यूब एम्प्स आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं। सो, अगर मैं इस एम्प की बात करता हूं तो इसमें भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मुझे दी है। हालांकि मैं ये भी साथ में कहना चाहूँगा कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देगा और मेरे इन स्पीकर्स को भी ये चलाएगा। मैंने इसमें टेनॉय के स्पीकर्स लगाए थे जो कि काफ़ी हैवी स्पीकर्स हैं, बट इसने उन्हें बहुत अच्छे से रन किया एंड जो साउंड क्वालिटी है वो भी मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली इसमें। तो आपका क्या कहना है ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड इसका जो प्राइस है वो मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर कर मेरी टीम से बात कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं। ये नंबर सिर्फ सेल के लिए है, यहाँ से आपको सिर्फ वही जानकारी मिलेगी, इसके अलावा आपको और कोई जानकारी भी नहीं मिलेगी। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में यही था। मैं आपसे फिर से मिलूंगा अगली वीडियो में और आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए एंड बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहें। वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें एंड कमेंट ज़रूर करें एंड हो सके तो शेयर भी करें। आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आपसे अलविदा चाहूँगा। आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय हिंद दोस्तों।